नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Biharinonstopnews में। तो चलिए Bihar की 10 प्रमुख बड़ी खबरों को जानते हैं। तो खबरों की ओर आगे बढ़ने से पहले अगर आप चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और अगर आपके जिले में कोई भी समस्या है तो नीचे कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताएं। कृषि कानून की वापसी पर जाप कार्यकर्ताओं ने मनाया जश्न, इसे किसानों के संघर्ष की जीत बताया। केंद्र सरकार द्वारा काले कृषि कानून की वापसी पर जन अधिकार पार्टी ने शुक्रवार को Patna में जश्न मनाया। अबीर गुलाल के साथ जाप कार्यकर्ता डाकबंगला चौराहा पहुंचे और एक दूसरे को अबीर लगाकर अपनी खुशी का इजहार किया। जाप कार्यकर्ताओं ने इसे किसानों के संघर्ष की जीत बताया है। जाप कार्यकर्ताओं ने 700 किसानों के बलिदान को लेकर जाप नेताओं ने पीएम मोदी की गलत नीति पर उनके चेहरे पर कालिख पोती। इस मौके पर जाप युवा नेता राजू दानवीर ने कहा कि कोई भी बलिदान कभी व्यर्थ नहीं जाता है। सरकारें झुकती हैं, घमंड टूटता है, लेकिन बलिदानों का मोल माफी मांगकर नहीं चुकाया जा सकता है। किसान आंदोलन भारतीय इतिहास में सदैव मिसाल बनकर रहेगा। Bihar के 50 कर्मी और पदाधिकारी ड्यूटी से गायब, नोटिस दे सख्त कार्रवाई का निर्देश। इस वक्त एक बड़ी खबर Bihar के बक्सर से आ रही है, जहां 50 कर्मी मतदान और मतगणना से बिना सूचना के अनुपस्थित रहे। बता दें कि इन 50 कर्मियों के विरुद्ध डीएम अमन समीर ने स्पष्टीकरण नोटिस जारी कर दिया है। गौरतलब है कि मतगणना के लिए 13 नवंबर को 10 कर्मियों को प्रखंड चक्की और वहीं चौगाई के मतदान कार्य के लिए 34 मतदान कर्मी और साथ ही 6 गश्ती दल ने योगदान नहीं दिया। बताया जा रहा है कि बिना सूचना के अनाधिकृत रूप से ड्यूटी से अनुपस्थित रहे। कृषि कानूनों की वापसी पर मोदी सरकार पर बरसे तेजस्वी और लालू, कहा अहंकार की हुई हार। मोदी सरकार के द्वारा तीनों कृषि कानूनों को वापस लिए जाने के बाद राजनीतिक गलियारों में बयानबाजी शुरू हो गई है। आपको बता दें कि सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव के बेटे तेजस्वी यादव किसानों के इस आंदोलन में काफी बढ़ चढ़कर सामने आए थे। अब कृषि कानूनों के वापसी की घोषणा के बाद राजद नेता तेजस्वी यादव का बयान आया है। उन्होंने ट्वीट कर कहा कि 26 नवंबर से किसान आंदोलनरत थे। Bihar चुनाव नतीजों के तुरंत पश्चात हम किसानों के समर्थन में सड़कों पर थे। तेजस्वी ने कहा कि इसी दिन किसान विरोधी नीतीश भाजपा ने इन कृषि कानूनों का विरोध एवं किसानों का समर्थन करने पर मुझ सहित हमारे अनेक नेताओं पर केस दर्ज किया था, जबकि आखिरकार किसानों की जीत हुई। वहीं पीएम मोदी के इस घोषणा के बाद आरजेडी सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव ने कहा कि विश्व के सबसे लंबे शांतिपूर्ण व लोकतांत्रिक किसान सत्याग्रह के सफल होने पर बधाई। Bihar के इक्यावन फर्जी शिक्षकों की बर्खास्तगी का आदेश, वेतन की होगी वसूली। इस वक्त एक बड़ी खबर आ रही है, जहां Bihar राज्य अपीलीय प्राधिकार ने तीन अलग-अलग मामलों में इक्यावन शिक्षकों को सस्पेंड करने का आदेश दिया है। बता दें कि इन शिक्षकों ने गलत तरीके से सरकारी अधिकारियों और मुखियाओं के सहयोग से नौकरी पाई थी। तीन मामलों में संबंधित जिलों के डीएम को इसको लेकर सख्त कार्रवाई करने के लिए कहा गया है। ये मामले औरंगाबाद, nalanda और saharsa जिलों के हैं। सूत्रों के अनुसार औरंगाबाद के मदनपुर प्रखंड के विभिन्न स्कूलों में 24 वैध शिक्षकों की जगह दूसरे लोगों की ज्वाइनिंग दे दी गई। वहीं इस मामले में प्राधिकार के अध्यक्ष अशोक कुमार सिन्हा ने जिला अपीलीय प्राधिकार के आदेश को रोकते हुए सिन्हा ने सभी 24 शिक्षकों को 15 दिनों में हटाने का आदेश दिया है। शिक्षकों को सस्पेंड होने के बाद इससे जुड़े बीडीओ और प्रखंड शिक्षा प्रसार पदाधिकारियों के खिलाफ विभागीय कार्रवाई के लिए सरकार को प्रस्ताव भेजने के लिए कहा गया है। आवेदन के 11 साल बाद शुरू होगी होमगार्ड भर्ती की बहाली प्रक्रिया। Bihar में आवेदन जमा करने के बाद 11 साल बाद होमगार्ड की भर्ती प्रक्रिया शुरू होगी। इसके लिए होने वाली दौड़ व अन्य शारीरिक जांच में राज्य भर के लाखों अभ्यर्थी हिस्सा लेंगे। मिली जानकारी के अनुसार पंचायत चुनाव के बाद इसकी प्रक्रिया शुरू की जाएगी। पुलिस मुख्यालय ने सभी जिलों को पत्र भेजकर इसके लिए एनरोलमेंट बनाने को कहा है। एडीजी जेएस गंगवार ने भागलपुर सहित सभी जिलों के एसपी को निर्देश दिया है कि वर्ष 2011 में होमगार्ड में भर्ती के लिए अंतिम विज्ञापन प्रकाशित हुआ था और उसी आधार पर लाखों युवाओं ने आवेदन किया था। एडीजी ने कहा कि नियुक्ति प्रक्रिया से संबंधित एनरोलमेंट अभी तक नहीं बनाने वाले जिलों के एसपी के सीआर में यह देखा जाएगा कि उन्होंने गृह रक्षकों का एनरोलमेंट कराया है या नहीं। उन्होंने कहा कि सिर्फ चौदह जिलों ने ही गृह रक्षकों का एनरोलमेंट कराया है। रोस्टर को लेकर जो भी संशय था उसे दूर करने के लिए गृह विभाग द्वारा जिलों के डीएम को परामर्श दिए जाने की बात उन्होंने लिखी है। गैस उपभोक्ताओं को अब हर महीने मिलेगी सब्सिडी, खाते में आएंगे इतने रुपये। Bihar में उपभोक्ताओं के बैंक खाते में रसोई गैस की सब्सिडी नियमित रूप से नहीं पहुंचने से उपभोक्ता परेशान है। ऐसी खबरें सामने आई हैं कि कुछ उपभोक्ताओं के खाते में बहुत कम पैसा गया है तो कुछ खाते में गया ही नहीं है। हालांकि कुछ उपभोक्ताओं के खाते में नवंबर में भी सब्सिडी की राशि भेजी गई है। कई तरह की बातें सामने आने से ग्राहक के बीच भ्रम की स्थिति पैदा हो गई है। आईओसी ने माना है कि फिलहाल रसोई गैस सब्सिडी के भुगतान में कुछ परेशानी बनी हुई है। वहीं इस मामले में आईओसी की ओर से कहा गया है कि रसोई गैस सब्सिडी भुगतान के लिए नया सिस्टम तैयार किया गया है। इस नए सिस्टम के जरिए अभी सुचारू रूप से कार्य नहीं हो पा रहा है, इस वजह से परेशानी हो रही है। पूर्व की अपेक्षा बहुत सुधार हुआ है। सितंबर तक की सब्सिडी उपभोक्ताओं के खाते में भेजी जा चुकी है। अन्य महीने की रसोई गैस सब्सिडी भी शीघ्र ही मिल जाएंगी। मिली जानकारी के मुताबिक उनासी दशमलव छब्बीस रुपये प्रति सिलेंडर सब्सिडी दी जा रही है। बता दें कि Bihar एलपीजी डिस्ट्रीब्यूटर एसोसिएशन के महासचिव डॉक्टर रामनरेश सिन्हा ने कहा कि सब्सिडी की राशि मिलने में कुछ परेशानी थी, अब बहुत सुधार हो चुका है। जल्द ही नियमित रूप से उपभोक्ताओं को सब्सिडी की राशि मिलने लगेगी।
Bihar सरकार में अनुकंपा पर बहाली का नियम बदला, सरकारी सेवकों की मौत के बाद उनके आश्रितों की नौकरी के लिए बड़ा फैसला। Bihar सरकार ने सरकारी सेवा में रहते हुए मौत हो जाने पर आश्रितों को अनुकंपा के आधार पर नौकरी देने के नियमों में फेरबदल किया है। राज्य सरकार के सामान्य प्रशासन विभाग ने इसकी अधिसूचना जारी कर दी है। दरअसल सरकार ने अब प्रावधान कर दिया है कि अगर पति पत्नी दोनों सरकारी सेवा में हैं और उनमें से किसी एक की मौत हो जाती है तो भी उनके आश्रित को अनुकंपा के आधार पर नौकरी मिल सकेगी। हालांकि इससे एक शर्त भी जोड़ी गई है। हम आपको बता दें कि Bihar सरकार ने अनुकंपा के आधार पर नौकरी देने के लिए उन्नीस सौ इक्यानवे में नियमावली बनाई थी। Bihar सरकार की ओर से 5 अक्टूबर उन्नीस सौ इक्यानवे को जारी अधिसूचना में कहा गया था कि पति पत्नी दोनों के सेवा में हो और उनमें से एक की मौत हो जाए तो फिर उनके आश्रितों को अनुकंपा के आधार पर नौकरी नहीं दी जाएगी। सरकार ने अब इस प्रावधान को बदला है। सरकार ने अनुकंपा के आधार पर नौकरी देने के मामले में नया आदेश निकाला है। सामान्य प्रशासन विभाग की ओर से जारी अधिसूचना में कहा गया है कि अगर पति पत्नी दोनों सरकारी सेवा में हों और दोनों में से किसी एक की मौत हो जाए तो भी अनुकंपा के आधार पर नौकरी मिल सकेगी। शर्त इतनी है कि पति पत्नी में से जो भी जीवित बचा है वह सरकारी सेवा से रिटायर कर चुका हो, यानी पेंशनर हो। सरकार ने अपने आदेश में कहा है। Bihar में फिर बढ़ सकती है दवाओं की कीमत, केमिस्ट एंड ड्रगिस्ट एसोसिएशन ने दिए संकेत, आम जनता पर पड़ेगा इसका सीधा असर। Bihar में आम जनता के इलाज पर महंगाई की मार एक बार फिर से पड़ सकती है। पिछले साल की तुलना में पहले से ही दवाइयां 10 से 40 फीसदी महंगी बाजार में मिल रही है। अब एक बार फिर से दवाइयों की कीमत बढ़ने के संकेत मिल रहे हैं। वहीं आईएमए चाइना से आने वाले कच्चे माल की कीमतों में वृद्धि को इसका कारण माना जा रहा है। आईएमए Bihar के प्रेसिडेंट डॉक्टर अजय कुमार ने बताया कि चाइना से संबंध खराब होना भी इसके पीछे की एक वजह है। इसके अलावा कोविड के दौर में लेबर की कमी और पैकेजिंग कॉस्ट में वृद्धि की वजह से दवा की कीमतों में वृद्धि हुई है। Bihar में दाखिल खारिज को लेकर नई व्यवस्था, सीओ के साथ राजस्व अधिकारी भी करेंगे म्यूटेशन। Bihar सरकार राजस्व अधिकारियों का अधिकार क्षेत्र बड़ा करने जा रही है। अंचल अधिकारियों के साथ साथ दाखिल खारिज करने का अधिकार राजस्व अधिकारियों को भी देने पर विचार किया जा रहा है। Bihar में दाखिल खारिज यानी कि म्यूटेशन को लेकर नई व्यवस्था जल्द ही लागू कर दी जाएगी। राज्य के राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग के मंत्री रामसूरत राय ने खुद इसकी जानकारी दी है। मंत्री रामसूरत राय ने इसकी घोषणा राजस्व अधिकारियों के एक डेवलपमेंट प्रोग्राम के दौरान खुद की है। मंत्री ने कहा कि हम अब राजस्व अधिकारियों का कार्य क्षेत्र बढ़ाने जा रहे हैं। मंत्री रामसूरत राय ने कहा कि राजस्व अधिकारियों को जाति, आवास एवं आय प्रमाण पत्र जारी करने का अधिकार देने पर पहले ही फैसला किया जा चुका है और इन सभी अधिकारियों को अपने डोंगल से काम करने का अधिकार होगा। राजस्व अधिकारियों के लिए नया डोंगल बनवाया जा रहा है। सभी राजस्व अधिकारियों को वाहन की सुविधा भी दी जाएगी। रामसूरत राय ने कहा कि अंचल अधिकारियों के पास पहले से ही काफी ज्यादा दायित्व हैं, इसीलिए उनके कार्यों को अब अधिकारियों के पास अधिकृत किया जाएगा।
Bihar के पैंसठ डॉक्टरों के वेतन वृद्धि पर रोक, लापरवाही के बाद विभाग का फैसला। Bihar सरकार के स्वास्थ्य विभाग में एक सख्त कदम उठाते हुए राज्य के पैंसठ डॉक्टरों के वेतन वृद्धि पर रोक लगा दी है। Bihar में टीकाकरण महाअभियान के दौरान ड्यूटी से गायब रहने वाले इन डॉक्टरों के ऊपर गाज गिरी है। आपको बता दें कि 18 अक्टूबर को राज्य में टीकाकरण महाअभियान चलाया गया था। इस दौरान राज्य के पैंसठ प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्रों के प्रभारी चिकित्सा पदाधिकारियों को गैर हाजिर पाया गया। इस लापरवाही को देखते हुए प्रभारी चिकित्सा पदाधिकारियों के वेतन वृद्धि पर रोक लगा दी गई है। जिन डॉक्टरों की वेतन वृद्धि पर रोक लगाई गई है, उनमें कुछ शहरी प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्रों के प्रभारी भी शामिल हैं। स्वास्थ्य विभाग की तरफ से इन डॉक्टरों को चेतावनी भी दी गई है। विभाग ने सबसे पहले इन डॉक्टरों को शो कॉज किया था, लेकिन संतोषजनक जवाब नहीं मिलने के बाद आखिरकार इन सभी के एक वेतन वृद्धि पर रोक लगा दी गई है। राज्य स्वास्थ्य समिति ने अपनी रिपोर्ट में कहा था कि 18 अक्टूबर को corona महामारी की रोकथाम के लिए आयोजित टीकाकरण महाअभियान के दौरान ये प्रभारी चिकित्सा पदाधिकारी ड्यूटी से गायब पाए गए। इसके बाद स्वास्थ्य विभाग ने इन प्रभारी चिकित्सा पदाधिकारियों से 48 घंटे के अंदर स्पष्टीकरण मांगा था, लेकिन इन पैंसठ चिकित्सा पदाधिकारियों ने निर्धारित समय सीमा के अंदर स्पष्टीकरण नहीं दिया। तो आज के सुर्खियों में बस इतना ही। Bihar से जुड़ी खबरों के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और साथ ही साथ अपने दोस्तों और रिश्तेदारों में शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद।